तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं करने वाला हूं unboxing और रिव्यू फायर बोल्ट की brand new Phoenix smart watch जो कि एमोलेड एडिशन में लॉन्च हुई है। जी हां दोस्तों, दो हज़ार रुपए के प्राइस पॉइंट के आसपास आपको 1.43 इंचेस का AMOLED display, metal build quality और साथ ही साथ 700 nits brightness, 110 plus sports mode ऐसे कई सारे फीचर्स मिलने वाले हैं जो कि आप तीन से चार हज़ार की स्मार्ट वॉच में एक्सपेक्ट करते थे एक टाइम पे। लेकिन जैसा आप जानते हैं, फायर बोल्ट की फीनिक्स स्मार्ट वॉच जो है वो मार्केट में हर बार तहलका मचाती है। पिछली बार जो मैं इसकी वीडियोज और शॉर्ट्स डाली थी उस पर आज की डेट में लाखों में व्यूज हैं और बहुत ज्यादा कस्टमर्स को स्मार्ट वॉच पसंद आई थी, इसीलिए फायर बोल्ट ने इसको अब एमोलेड एडिशन में लॉन्च कर दिया है और नाम से आप समझ ही गए होंगे कि काफी जबरदस्त स्मार्ट वॉच होने वाली है। इसका बेस्ट बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हो सकता है आज की डेट में इसका प्राइस थोड़ा डिफरेंशिएट कर गया हो, लेकिन दोस्तों 2000 के आसपास के स्पेशल लॉन्च ऑफर पे बहुत ही ज्यादा अच्छी ऑप्शन है और आज की वीडियो में आपको इसका डिटेल रिव्यू मिलने वाला है, चाहे वो इसकी बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन हो, वॉच यूआई हो, ऐप इंटरफेस हो या फिर एंड में इसके हेल्थ सेंसर्स की एक्यूरेसी क्यों ना हो। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो 500 लाइक्स का टारगेट अचीव होती मैं आपके लिए top 5 best smart watches ले आऊंगा इस मंथ की। और उसी के साथ Tech Manzil को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इसके बाद भी 3 से 4 नई स्मार्ट वॉचेस की वीडियो हमारे चैनल पे आने वाली है और अगर आप वो वीडियो सबसे पहले यूट्यूब पे मिस नहीं करना चाहते तो Tech Manzil को सब्सक्राइब करना जरूर बनता है। तो unboxing से पहले अगर बॉक्स का ओवरव्यू देखें तो जैसा आप इधर देख सकते हैं यहाँ पे आपको इसके सारे मेजर हाईलाइट्स दिख जाएंगे। सबसे अच्छी बात यह है कि made in India smart watch है विद ब्लूटूथ कॉलिंग और बाकी सारे बेसिक फीचर्स मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। इधर आपको 466 बाय 466 का पिक्सल रेजोल्यूशन मिलता है जो कि 4 से 5000 की स्मार्ट वॉचेस में देखने को मिलता है और राइट साइड में भी आपको कुछ की हाईलाइट्स मिल जाएंगे अलॉन्ग विद सेंसर्स और पीछे भी फीचर्स दिख जाएंगे। लेकिन दोस्तों अभी जल्दी से इसकी unboxing कर लेते हैं और देखते हैं क्या क्या है इसके बॉक्स के कंटेंट्स। तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी मेन स्मार्ट वॉच आ गई जिसको अभी निकाल के साइड में रख देते हैं। ये ग्रे कलर की स्मार्ट वॉच मुझे काफी ज्यादा अच्छे कलर ऑप्शन में लग रही है और इसके स्ट्रैप्स की क्वालिटी भी काफी अच्छी है। ऑब्वियसली दोस्तों रिप्लेसेबल स्ट्रैप्स आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कलर चूज कर सकते हैं। और आगे अगर बॉक्स कंटेंट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको मैग्नेटिक चार्जिंग केबल मिल जाती है जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफी ज्यादा डिसेंट है और मुझे एज सच इसमें कोई भी प्राइस कटिंग नहीं दिख रही। और एंड में अगर बात करें तो वही हर बार की तरह आपको टिपिकल सब्सक्रिप्शन और पेपर वर्क मिल जाएगा और पेपर वर्क की ऑब्वियसली आपको कोई जरूरत नहीं है क्योंकि मैं डिटेल में आपको सेटअप दिखाने वाला हूँ जो कि कोई भी यूट्यूबर आपको नहीं दिखाता। तो इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दीजिए और अब जल्दी से मेन स्मार्ट वॉच पे चल लेते हैं। तो दोस्तों जैसा आप इधर देख सकते हैं यहाँ पे हमारी मेन स्मार्ट वॉच आ गई है और इस बार फीनिक्स स्मार्ट वॉच मुझे एक चीज काफी अच्छी लग रही है कि यहाँ पे स्मार्ट वॉच को बहुत ज्यादा स्लीक डिजाइन में बनाया है और सबसे अच्छी बात यह है कि इतनी ज्यादा प्रीमियम लुक आ रही है स्मार्ट वॉच में, स्पेशली इस ग्रे कलर में। और यहाँ पे आपको रोटेटिंग क्राउन भी मिल जाता है जो कि टू थाउजेंड रुपीज के आसपास के बजट में कहीं पे भी देखने को आपको नहीं मिलने वाला। इतने ज्यादा फीचर्स देखने के लिए मुझसे तो बिल्कुल भी नहीं रुका जा रहा, तो जल्दी से अब स्मार्ट वॉच को बूट कर लेते हैं। बिल्ड क्वालिटी के मामले में काफी डिसेंट स्मार्ट वॉच मुझे लगी है। 1.43 इंचेस का एमोलेड डिस्प्ले अब जल्दी से देख लेते हैं। दोस्तों सेटअप का प्रोसेस काफी ईजी है, आपको अपने फोन में दाफिट ऐप को डाउनलोड करके ब्लूटूथ और लोकेशन ऑन करनी है और विद इन सेकंड्स हमारी स्मार्ट वॉच पेयर हो जाएगी इस ऐप के साथ। और सबसे अच्छी बात यह है कि पेयर एंड कनेक्ट की रिक्वेस्ट फायर बोल्ट की स्मार्ट वॉचेस में डायरेक्टली ऐप के अंदर आ जाती है और यहाँ पे आप पेयर करके डायरेक्टली अब इसकी ब्लूटूथ कॉलिंग और एआई वॉइस असिस्टेंट को भी यूज कर पाएंगे। तो इतना ईजी सेटअप था दोस्तों। इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दीजिए और अब जल्दी से मेन स्मार्ट वॉच का यूआई देख लेते हैं। दोस्तों जैसा आप इधर देख सकते हैं यहाँ पे हमारी मेन स्मार्ट वॉच आ गई है जो कि बहुत ही ज्यादा एलिगेंट डिस्प्ले में लग रही है। यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से काफी ज्यादा डीप ब्लैक्स देखने को मिल रहे हैं और मुझे इसका वॉच फेस बहुत ज्यादा पसंद आ रहा है। एक अच्छी बात यह है कि वर्किंग क्राउन होने की वजह से आप डायरेक्टली वॉच फेसेस को एक्सेस कर पाएंगे यहाँ पे क्राउन को रोटेट करके, और यहाँ पे जो वॉच फेसेस की ऑप्शन है वो मुझे सही में काफी ज्यादा पसंद आ रही है। अब अगर बात करें ब्राइटनेस की तो यहाँ पे स्क्रीन की ब्राइटनेस मैंने आप देख सकते हैं बिल्कुल मिनिमम की हुई है, 700 निट्स की पीक ब्राइटनेस है जो कि बहुत सफिशिएंट रहेगी। उसी के साथ साथ अगर बात करें पिक्सल रेजोल्यूशन की तो वो भी बहुत ज्यादा अच्छा और क्लियर है, एक भी आपको जगह पे पिक्सलेटेड डिस्प्ले नहीं दिखने वाला। अब अगर बात करें ऊपर स्वाइप करते क्या मिलता है तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन बार दिख जाता है, लेफ्ट स्वाइप करते ही एक्टिविटी ट्रैकिंग और सारे बेसिक हेल्थ सेंसर्स और कॉलिंग फीचर मिल जाता है। तो यहाँ पे अब आए गए तो मैं आपको जल्दी से इसकी कॉलिंग की क्वालिटी दिखा देता हूँ।
Welcome to Jio. Hindi में जारी रखने के लिए एक दबाएं। To continue in English, press 2. Punjabi ਵਿੱਚ ਜਾਰੀ।
तो जैसा आपने देखा यहाँ से आप वॉल्यूम इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं, अपने आप को फोन में ट्रांसफर कर सकते हैं कॉल को, और साथ ही साथ म्यूट भी कर सकते हैं। कॉल एंड करने के बाद यहाँ पे मैंने आपको स्पीकर की क्वालिटी काफी अच्छे से दिखा दी है। इसी तरह से आप इसमें सॉन्ग्स वगैरह भी इंजॉय कर सकते हैं। एंड में अब अगर बात करें तो यहाँ पे आपको फेवरेट्स की ऑप्शन मिल जाती है जहाँ पे आप काफी सारी कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। और अगर बात करें नीचे स्वाइप करते क्या मिलता है तो यहाँ पे आपको काफी सारे शॉर्टकट्स मिल जाएंगे along with settings and battery backup और डेट वगैरह। राइट स्वाइप करते ही यहाँ पे आपको एक शॉर्टकट बार और दिख जाएगा जहाँ पे आपको रिसेंट ऐप्स वगैरह दिख जाएंगे और साथ ही साथ मेन्यू में जाने की भी ऑप्शन दिख जाएगी। तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा मेन मेन्यू आ गया और वर्किंग क्राउन बहुत ही ज्यादा स्मूथ फंक्शनिंग है। इसके बजट प्राइस पॉइंट को अगर कंसिडर करें तो बहुत ज्यादा अच्छे फीचर्स दिए हैं फायर बोल्ट ने स्मार्ट वॉच में। सबसे पहले यहाँ पे आपको एक्सरसाइज मोड्स में दिखा देता हूँ कि कितने स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं, काफी मल्टीपल ऑप्शंस है और कैटेगरी वाइज डिवाइडेड भी है जिसको आप इजीली यूज कर सकते हैं। और आगे अगर बात करें तो यहाँ पे आपको सारे हेल्थ सेंसर्स मिल जाएंगे along with music player settings, AI voice assistant और मोर। मोर की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको सारे मेजर फीचर्स मिलने वाले हैं जो आप सबसे ज्यादा यूज करेंगे, अलार्म, स्टॉप वॉच जैसे। और उसी के साथ साथ इधर आपको गेम का फीचर भी मिल जाता है जहाँ पे आपको मल्टीपल गेम्स मिल जाएंगी टाइम पास वगैरह के लिए। और एक अच्छी बात यह है कि ये जो गेम्स है ये काफी अच्छे से फंक्शन कर रही है, इसके एमोलेड डिस्प्ले पे आपको कोई भी लैग वगैरह नहीं दिखेगा और आप टाइम पास वगैरह भी बड़े आराम से कर पाएंगे। फाइनली यहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए कैलकुलेटर भी दिया गया जो कि बहुत ही ज्यादा स्मूथ फंक्शनिंग है और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। फीमेल हेल्थ ट्रैकिंग मिल जाती है, फाइंड my device मिल जाता है और फ्लैश लाइट की भी ऑप्शन मिल जाती है। अब देख लेते हैं सेटिंग्स में क्या क्या मिलता है। तो डिस्प्ले में आपको सबसे इंपॉर्टेंट फीचर्स मिलने वाले हैं जैसे कि स्लीप टाइम, मेन्यू व्यू, अलग अलग मेन्यू स्टाइल्स आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि बहुत ही ज्यादा इंटरेक्टिव है और ये चीज मुझे काफी पसंद आती है फायर बोल्ट स्मार्ट वॉचेस की। तो यहाँ पे ऑब्वियसली अभी मैं लिस्ट मेन्यू दे देता हूँ क्योंकि वो चीज काफी ज्यादा ईजी टू एक्सेस रहती है। उसी के साथ साथ सेटिंग्स में आपको D N D, phone call जैसे फीचर्स भी मिल जाएंगे अलॉन्ग विद सिस्टम सेटिंग्स। और एक इंपॉर्टेंट फीचर यहाँ पे ये है, वो है दोस्तों ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मोड, जहाँ पे आपको एनालॉग और डिजिटल क्लॉक मिल जाएगी।
जैसा आप इधर देख सकते हैं, अभी मैंने इसको क्लोज किया हुआ है क्योंकि ये बैटरी सेविंग में हेल्प करता है, लेकिन अगर आप डिजिटल क्लॉक लगाएंगे तो वो मैं जल्दी से आपको दिखा देता हूँ। तो जैसा आप इधर देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा digital always on display mode आ गया। ऑब्वियसली दोस्तों यहाँ पे coloured always on display mode आपको नहीं मिलता है, लेकिन ब्राइटनेस काफी सफिशिएंट है, आप इजीली इसमें टाइम वगैरह देख पाएंगे। तो ओवरऑल अगर यूआई की बात करें तो वो मुझे काफी स्मूथ लगा है। वर्किंग क्राउन की वजह से स्मार्ट वॉच के यूआई में और भी ज्यादा मजा आ जाता है। तो फाइनली अगर बात करें स्मार्ट वॉच के बैटरी बैकअप की, जिसने मुझे काफी ज्यादा इंप्रेस किया है, तो एमोलेड डिस्प्ले होने के बावजूद भी ये स्मार्ट वॉच बड़े आराम से तीन से चार दिन तक का बैटरी बैकअप दे देती है। और अगर आप ब्लूटूथ कॉलिंग को भी बहुत ज्यादा यूज करते हैं तो भी ये स्मार्ट वॉच बड़े आराम से दो से ढाई दिन चल जाती है। फाइनली अगर बात करें हेल्थ सेंसर्स की एक्यूरेसी की, तो एक चीज काफी अच्छी है कि ये स्मार्ट वॉच हवा में रीडिंग बिल्कुल भी नहीं दिखाती, तो आप इसको इजीली यूज कर पाएंगे। और स्टेप्स कैलकुलेटर वगैरह जिसको आप सबसे ज्यादा यूज करने वाले हैं उसकी एक्यूरेसी भी डिसेंट है। मैं इसको वॉक के टाइम पे बड़े इजीली यूज कर पाता हूँ। फाइनली अगर बात करें कंक्लूजन की कि कैसी लगी मुझे फायर बोल्ट की ब्रांड न्यू फीनिक्स जो एमोलेड एडिशन में लॉन्च हुई है, तो मेरे हिसाब से दोस्तों सबसे पहले तो जितने फीचर्स ये स्मार्ट वॉच दो हज़ार के आसपास के बजट में दे रही है वो आपको कोई और दूसरी स्मार्ट वॉच नहीं देगी। 700 निट्स ब्राइटनेस, 120 से भी ज्यादा sports mode, AMOLED display, working crown, ये सारे फीचर्स आपको 2199 के स्पेशल लॉन्च ऑफर पे मिल रहे हैं, जिसका बेस्ट बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और अगर इसका प्राइस थोड़ा बहुत और भी बढ़ता है तो भी दोस्तों ये काफी जस्टिफाइड ऑप्शन रहेगी, क्योंकि इतने सारे फीचर्स इतने कम प्राइस पॉइंट पे मिलना काफी मुश्किल बात है। तो आशा है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो जरूर इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और नीचे comment section में बताएगा कि कौन सा पार्ट फेवरेट था इस वीडियो या इस प्रोडक्ट का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने Tech Manzil को सब्सक्राइब किया हुआ है तो thank you दोस्तों।